फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Poco X6 Neo Android mobile phone में जब भी आप अपने फ़ोन से कॉल करते हैं तो call karte samay अगर आवाज़ नहीं जा रही है सामने वाले पर्सन को, तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है ना, कॉल के समय आवाज़ जो है नहीं जाती है हमारे फ़ोन से, तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना यह है कि सबसे पहले फ़ोन को ना एक बार रिबूट कर लेना है, ठीक है। अगला काम ये करना है कि आपको अपने फ़ोन में ये फाइल का ऐप ओपन कर लेना है। इसमें आपको नीचे की साइड ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। अगले पेज में सबसे ऊपर इस सिस्टम ऐप पे टैप करना है। इस वाले पेज में आपको ना नीचे की साइड ये एंड्रॉइड सिस्टम एंड्रॉइड सिस्टम पे टैप करना है। इस वाले पेज में आपको स्टोरेज का ये ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पर आपको नीचे क्लियर कैच पे टैप करना है। आपका ये पेज आएगा ना, इसे ओके करना है। आपका ये कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा, ठीक है। अगला काम करना है क्या, मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सिक्योरिटी अपडेट आपको लिखना है, ठीक है। आपको नीचे ना सिक्योरिटी अपडेट का ऑप्शन आता है, इसे टैप करना है। अब आपको इस आपका मोबाइल फोन इस सेटिंग में लेकर आएगा। सिक्योरिटी अपडेट का ये ऑप्शन आप टैप करेंगे तो आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम ये करना है, आपके मोबाइल फोन का जो माइक होता है ना उसे आपको हल्के हाथों से साफ कर लेना है। होता क्या है, मोबाइल फोन के माइक में थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है जिसके कारण आवाज़ नहीं जा पाती है। तो ध्यान रखिएगा, माइक को ना हल्के हाथों से साफ करना है, ज़्यादा ताकत या दबाव प्रेशर नहीं लगानी है, नहीं तो माइक के अंदर के जो पार्टिकल्स होते हैं वो डैमेज हो सकते हैं, ठीक है ना। तो ध्यान रखिएगा, हल्के हाथों से साफ करना है। अब देखिए अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में आपको है ना रीसेट लिखना है। आपको नीचे की साइड ये फैक्ट्री रीसेट का ऑप्शन आता है, फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। अब आपको इस पेज में नीचे इरेज ऑल डेटा पे टैप करना है। आपका ये पेज आएगा, इसमें आपको फैक्ट्री रीसेट का ऑप्शन टैप करेंगे तो इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके जो प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या आप अपने फ़ोन के डेटा का बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है ना। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज़ करना है, इससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।